हे फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे ALZ और OEX के बीच में जो अगला टी टेन का मैच होगा। इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी जानकारी आपको मिलने वाला है भाइयों। दोनों ही टीमों के क्या रहने वाले हैं आज के मैच का प्लेइंग इलेवन, कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, सारे डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड करने वाला हूँ। आपको बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है भाइयों। वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना भाइयों, ताकि आने वाले टी टेन मैचेस का आपको इसी प्रकार वीडियो, इसी प्रकार इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। दोस्तों इस मैच का फाइनल team के लिए एक बार हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि हमारे टेलीग्राम ग्रुप में तीस हज़ार से भी अधिक यूजर्स ने ज्वाइन कर लिया है। बिल्कुल फ्री ग्रुप है और लाइनअप के बाद आपको यहीं पे फाइनल team सेंड कर दिया जाता है, बिल्कुल फ्री। तो आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब मैच के बारे में बात करते हैं दोस्तों। ये जो मैच है कोटमावल ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा। स्पेन में ये सारे मैचेस इसी ग्राउंड पे हो रहे हैं। यहाँ का पिच कंडीशन अगर आप देखेंगे दोस्तों तो जिस प्रकार ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी का मैचेस हुआ है दोस्तों, यहाँ पे 120, 130, कभी-कभी 150 तक का भी स्कोर देखने को हम लोगों को मिला है। देखो ALZ के जो team है दोस्तों, ALZ के team की तरफ से आपको यहाँ पे खेलते हुए नजर आएंगे दोस्तों। यहाँ पे नजीर जो कि team के टॉप ऑर्डर पे खेल सकते हैं इस मैच के अंदर, जो कि पाँच टी टेन मैचेस अपने टी टेन का करियर में खेला है, जहाँ पे अगर आप देखेंगे तो साठ रन स्कोर करा है दोस्तों। ये team का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, विकेट पर में नजर आएंगे दोस्तों। यहाँ पे जिया की बात करते हैं तो उन्नीस मैच में इन्होंने अट्ठासी रन स्कोर करा है अपने टी टेन का करियर में। इनके खेलने के थोड़ा कम चांस इस मैच के अंदर। बाकी यहाँ पे जबीउल्ला नेजी खेल सकते हैं इस मैच के अंदर। बाकी बैटिंग में अगर आप देखेंगे मोहम्मद साद नवाज खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि छः मैच में पाँच विकेट अपने नाम किए हैं। बल्लेबाजी से रिकॉर्ड इनका उतना मजबूत नहीं है, लेकिन इस मैच में आपको team के टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे। बाकी जयखान की बात करते हैं दोस्तों, सोलह मैच में एक सौ इकतीस रन बना के सोलह विकेट अपने नाम किए हैं। ये बंदा जो है बल्लेबाजी के साथ साथ कुछ ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों, तो इनको अपनी team में जरूर पिक करना। बाकी समुल्ला की बात करते हैं तो तेईस मैच में इन्होंने चौंसठ रन बना के सात विकेट निकाले हैं। तो ये भी प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे। बाकी शाहिद अली जो कि दस मैच में इकसठ रन बना के दोस्तों दो विकेट निकाले हैं। इनका दोस्तों बल्लेबाजी मतलब थोड़ा लेट ज़रूर है, लेकिन आपको बॉलिंग भी करते हुए दिख जाएंगे। बाकी हुसैन की बात करेंगे तो ग्यारह मैच में दोस्तों बयालीस रन बना के दो विकेट अपने नाम किए हैं। ये जो प्लेयर है आपको हो सकता है कि इस मैच के अंदर एक ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेगा। बाकी मिडिल ओवर में बल्लेबाजी आपको करते हुए दिख जाएंगे। बाकी ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे तो राहिल खान खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि पंद्रह मैच में दो सौ सैंतीस रन बना के तेईस विकेट निकाले हैं। बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों कर सकते हैं इस मैच के अंदर, तो ये एक अच्छा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। कैप्टनसी के लिए भी आप इनको ट्राई कर सकते हैं। हम लोग आगे चलकर दोस्तों कैप्टनसी के लिए भी लेने वाले हैं जब team क्रिएट करेंगे। बाकी अजम खलील की बात करेंगे तो उन्नीस मैच में तीन सौ चौवालीस रन बना के इक्कीस विकेट निकाला है दोस्तों। ये प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ये भी आपको अगर आप चाहें तो वाइस कैप्टनसी के लिए या फिर कैप्टनसी के लिए भी इनके साथ आप जा सकते हैं।
अमन खान की बात करते हैं, अमन खान जाहिद जो कि सत्रह मैच में तेईस रन सैंतीस रन बना के दो विकेट निकाला है। मशाल खान जो कि यहाँ पे ये प्लेयर जो कि नया प्लेयर है इस मैच के अंदर आपको खेलते हुए देख सकते हैं दोस्तों। अगर ये खेलेंगे तो मैं भी इस मैच में आपको सिर्फ और सिर्फ बल्लेबाजी ही करते हुए दिखेंगे। बाकी बॉलिंग में अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको मेरे अफजाल खेलते हुए नजर आएंगे। तो ये उन्नीस मैच में अगर आप देखो एक सौ तैंतालीस रन बना के ग्यारह विकेट निकाले हैं। ये भी बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करेंगे। बाकी यहाँ पे बात करेंगे फशीश तरीक के बारे में, फजीक तौरी चौधरी के बारे में। ये जो प्लेयर है तेरह मैच में सात रन बना के पाँच विकेट अपने नाम किए हैं। उस्मान जो कि आठ मैच में आठ रन बना के सोलह विकेट निकाले हैं दोस्तों। ये जो प्लेयर आपको कंफर्म दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे इस मैच के अंदर। तो ये दोस्तों प्लेइंग इलेवन है ALZ का। इसमें से अब आपको जो भी इंपॉर्टेंट लग रहा है, जिनका करियर रिजल्ट ठीक ठाक है, आप अपनी टीम में रख सकते हो भाइयों। बाकी OEX की टीम की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको सुल्तान दीवान अली खेलते हुए नजर आएंगे जो कि पाँच मैच में बारह रन स्कोर कराए अपने टी टेन का करियर में। बैटिंग में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे सुलेमान मोहम्मद खेलते हुए नजर आएंगे जो कि तीन मैच में अड़तीस रन स्कोर करा है। बाकी बॉलिंग से रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। फजल महमूद की बात करेंगे तो सात मैच में एक सौ एक सौ पच्चीस रन बना के तीन विकेट निकाला है। वहीं बात करते हैं ज़ुहैब हुसैन के बारे में, तीन मैच में दस रन बनाया है, बॉलिंग से रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। राजा वकास अली ग्यारह मैच में इकसठ रन बना के पाँच विकेट निकाला है दोस्तों। बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे तो ये प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ये आदिल दीवान अली की बात करेंगे तो यहाँ पे दस मैच में तीन सौ अड़सठ रन बना के दोस्तों यहाँ पे तीन विकेट निकाले हैं। ये भी प्लेयर बहुत शानदार है जो बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे। ऑलराउंडर में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे दोस्तों बाबर खेलते हुए नजर आएंगे जो कि तीन मैच में छः रन उन्होंने स्कोर करा है। बॉलिंग से कुछ खास रिकॉर्ड इनका है नहीं। साहिल कलीम चौधरी जो कि यहाँ पे दोस्तों आपको खेलते हुए नजर आएंगे, ये प्लेयर जो है पाँच मैच में सत्ताईस रन बना के पाँच विकेट निकाला है। इनका बॉलिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है, ये कंफर्म आपको दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे और इस खिलाड़ी को पिक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है आपको। बाकी दीवान अली जो कि पंद्रह मैच में पैंतालीस रन बना के दो विकेट अपने नाम की हैं। बॉलिंग में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सोहेल हसन खेलते हुए नजर आएंगे तो जो कि तीन मैच में दो रन बना के एक विकेट अपने नाम किए हैं। अमीन गुल जो कि चार मैच में नौ रन बना के दो विकेट निकाला, ये भी टू ओवर गेंदबाज है दोस्तों, ये भी दो ओवर गेंदबाजी करेंगे। वहीं अगर बात करते हैं अदनान अली जो कि इनका रिकॉर्ड उतना मजबूत नहीं है। जडरन फरहाद की बात करेंगे तो आठ मैच में अट्ठाईस रन बना के बारह विकेट निकाला, ये भी टू ओवर गेंदबाज है, इनको जरूर पिक करना, ये भी आपको डेथ ओवर पे बॉलिंग करने के लिए आपको दिख सकते हैं। तो ये दोनों ही टीमों का डिटेल्स है, दोनों ही टीमों का प्लेइंग इलेवन है, ऑलमोस्ट सेम प्लेइंग इलेवन आपको इस मैच के अंदर भी देखने को मिल सकता है। बाकी भाइयों मैंने आपके लिए एक टीम बना के रखा है, ये बिफोर बिफोर लाइनअप टीम है। एस दीवान अली जो कि टीम के आपको टॉप ऑर्डर पे विकेट कीपिंग करते हुए दिखेंगे और प्लस यहाँ पे बल्लेबाजी भी टीम के टॉप ऑर्डर पे कर सकते हैं इस मैच के अंदर। मैं इनको अपनी टीम में ट्राई करने वाला हूं दोस्तों, क्योंकि ये नया प्लेयर है और मैं भी इस मैच में कुछ करे। बाकी ये लाइनअप का पहला टीम है, याद रखना, मतलब लाइनअप के पहले वाला टीम है। लाइनअप के बाद हो सकता है एक दो खिलाड़ी चेंज होगा। यहाँ पे एन नवाज को मैं ट्राई करूंगा, एस मोहम्मद और एफ एफ महमूद, ये भी दोनों के जो खिलाड़ी हैं ना, ये एक ही टीम से है, जो कि दोनों के दोनों टीम के आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए नजर आ सकते हैं। ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे तो आर खान और एक खल्ली, ये दोनों के दोनों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई करूंगा। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था डिटेल्स बताते वक्त कि ये दोनों खिलाड़ी आपको बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करते हुए दिख जाएंगे। ई बाबर को ट्राई करूंगा, एस कलीम भी हाई इंपॉर्टेंट है। बॉलिंग में अगर आप देखेंगे तो एस हुसैन को मैं ट्राई करने वाला हूँ, टी हुसैन भी हाई इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे क्यों मेरे अफजाल को मैं ट्राई करने वाला हूँ, ये भी टीम के बहुत बढ़िया यहाँ पे बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों इस टीम को आपको सेव कर लेना है और लाइनअप का वेट करना है। इस मैच का जो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। जिसने ज्वाइन नहीं करा है इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स वाला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।